Hi, hi, this is Shyammaurya. I will explain you an editorial from the Hindu today. Date is 28 March 2023. I will explain you whole editorial in Hindi so that you can understand each and every word from this editorial. Let's move to the editorial. आज का एडिटोरियल ड्यूंडलिंग अलाइज। ड्यूंडलिंग का मतलब होता है किसी चीज़ का क्षीण होना, यानी कि कमज़ोर होना। मैं लिख देता हूँ कमज़ोर होना, ठीक है। क्या चीज़ कमज़ोर होना? अलाइज। अलाइज का मतलब होता है संबंध, यानी मित्रतापूर्ण जो भी संबंध है आपके, वो क्या हो रहे हैं? कमज़ोर हो रहे हैं। किन किन के बीच में कमज़ोर हो रहे हैं? जब हम एडिटोरियल पूरा पढ़ेंगे, इसका सबटाइटल पढ़ेंगे, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये क्या कह रहा है? ताइवान इज फेसिंग, ताइवान जो है फेस कर रहा है प्रेशर, ठीक है। एज चाइना, चाइना जो है, चाइना इज रिलेशन विद किसके साथ? यूएस के साथ, ठीक है। डिटीरियोरेट का मतलब होता है पहले से और भी खराब होना, पहले से और भी खराब होना, यानी कि चाइना के रिलेशन जो है पहले से यूएस के साथ क्या हो रहे हैं? खराब हो रहे हैं और भी ज़्यादा। इसलिए ताइवान क्या फेस कर रहा है? परेशान, यानी कि परेशानी फे, फेस कर रहा है, प्रेशर डाला जा रहा है एक तरीके से चाइना के से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज हम जो इंटरनेशनल लेवल का जो रिलेशन है उन चीज़ों को पढ़ेंगे इस एडिटोरियल में, ठीक है। पूरा देखना है, आपको बहुत समझ में आएगा। आपको पता ही है, पहले हम vocab डिस्कस करते हैं इस एडिटोरियल की, उसके बाद questions of the discuss of the day discuss करूंगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो लेट्स मूव, हमारी आज की vocab क्या है। आज की फर्स्ट vocab है ड्यूंडल। ड्यूंडल का मतलब घटना, दुर्बल होना, बीकम स्मॉलर और लूज, ठीक है, लॉस सब्सटेंसेस, ठीक है, जो पदार्थ है यानी कि जो चीज़ है वो कमज़ोर हो जाना। इसकी अगर मैं बता दूं पीडीएफ अगर चाहिए इस, ठीक है, vocab की, तो वो टेलीग्राम चैनल पर नीचे मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने नीचे प्रोवाइड करा दिया, वहाँ जाइए और फ्री पीडीएफ लीजिए। क्लियर है। डिटीरियोरेट का मतलब होता है बिगाड़ना और भी ख़राब होना, यानी ग्रो वर्स। क्लियर है। कम्युनिक का मतलब होता है an official report usually sent in haste. Haste का मतलब होता है जल्दी में कहीं भेजना, ठीक है, यानी कि जल्दी से, यानी डेस्पैच भी बोल सकते हो और डिस्पैच भी बोल सकते हो। डी ई एस लिखा हुआ है, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना, दोनों ही synonym है इसके, ठीक है। परसिस्टेंटली बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसका मीनिंग होता है लगातार स्थिर अवस्था में, मतलब एक जैसे फॉर्म में चलते रहना है, विद परसिस्टेंस, ठीक है, यानी कि एक जैसा फॉर्म होना। यूनिफॉर्म, वो सॉरी, इंटीमिडेशन, इंटीमिडेशन का मतलब होता है धमकी या डराना धमकाना, जिसको हम बुलिंग कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड हैं दोनों ही, याद कर लेना ये भी, ठीक है। इंपॉर्टेंट के लिख दिया, इसका मतलब आपका पेपर में बहुत बार पूछा गया होगा। स्टेटस क्या क्यों का मतलब होता है यथापूर्व स्थिति, यानी एग्जिस्टिंग स्टेट अफेयर्स, यानी पहले जो स्थिति थी वो आज भी बनी हुई है वैसी सेम, कोई चेंज नहीं है।
स्ट्रेट का मतलब संकीर्ण, सकरा या जल मंडरू, जल मडरू मध्य, यानी कि नैरो चैनल, यानी कि मान लीजिए ये नैरो चैनल है, ठीक है, of sea joining large body of water, यानी कि यहाँ भी समुद्र है, मैं लिख देता हूँ, और यहाँ भी क्या है आपका समुद्र है, और ये यहाँ से पास होने का रास्ता है, तो इसे क्या बोलेंगे, स्ट्रेट बोलेंगे। क्लियर है। <clears throat> नेक्स्ट है प्रिजर्व का मतलब सुरक्षित रखना, यानी प्रिवेंट फ्रॉम। अब मैं आपको बता दूं ये प्रिवेंट है ना, इसके साथ फिक्स प्रीपोजिशन फ्रॉम आती है, याद कर लो। थ्राइव बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये भी इंपॉर्टेंट। आज वो क्या बहुत ज़बरदस्त है। थ्राइव का मतलब पनपना, उन्नति करना, जिसको हम बूम बोलते हैं, ये एक्सपेंड, ये बूम भी बहुत अच्छा वर्ड है। यूनिफिकेशन का मतलब एकीकरण करना, संघीकरण करना, यूनियन जिसको बोलते हैं, या कंजुगेशन भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, synonym. एग्जर्ट का मतलब जोर लगाना, परिश्रम करना, मेंटेन या मेक एफर्ट, ठीक है, ठीक है ना। तो अगर, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब, तो कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट रहेगा, तो आप इसे ले सकते हैं, ठीक है। और चैनल के लिए तो आप जाना ही पड़ेगा वहाँ पे एडिटोरियल के लिए, english बाय Shyammaurya, ठीक है। अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या है, डिफेक्टो। डिफेक्टो मतलब असल में, वास्तव में, इन रियलिटी ऑफ फैक्ट, ठीक है। रूल आउट का मतलब होता है अलग करना, एलिमिनेट करना, रिजेक्ट करना। एक वर्ड होता है रोल आउट, ठीक है, वो आपको बताना है इसका मीनिंग क्या होता है। टसल, लड़ाई, उलझाना, मेक मैसी मतलब अस्त व्यस्त करना, अनटाइडी, इसका फल भी आप बोल सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा वर्ड है, ठीक है। और ये भी, और ये तो फ्रेजल वर्ब है ये, ये तो पूछी पूछी जाती है, ठीक है। तो ये थी आज के आपकी वोकैब। अब हम कर लेते हैं questions of the day solve, जिससे कि आपको चीज़ें फ्रूटफुल वे में मिल पाएँ जो ज़रूरत है एग्जाम के हिसाब से। अगर पहले क्वेश्चन की बात करूं, I don't have any money to spend for luxuries, no error. आसान क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि स्पेंड के साथ ऑन प्रीपोजिशन आती है, तो देखिए I don't have money, any money, मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है, टू स्पेंड ऑन लग्जरीज, कि लग्जरी वाले आइटम पे मैं खर्च करूं, ठीक है। तो एरर जो है कौन से पार्ट में है आपके, थर्ड पार्ट में, ठीक है, क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, I was first to reach the school today, मैं पहला था जो स्कूल पहुंचा। मैं आपको बता दूं कार्डिनल एडजेक्टिव होते हैं, मैं दोबारा लिख देता हूं, कार्डिनल एक होता है, ये एडजेक्टिव होते हैं, कार्डिनल के साथ, ठीक है, द नहीं आता है, और ऑर्डिनल के साथ द आता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो ये ऑर्डिनल है, ठीक है, तो ऑर्डिनल एडजेक्टिव है तो इसके पहले द आएगा, जैसे the second, the first, the third, इस तरह से, ठीक है। आई वॉज द फर्स्ट, मैं पहला पहला था to reach the school, school पहुंचने में टुडे, आज मैं पहला, मतलब आज मैं पहला व्यक्ति था या पहला स्टूडेंट था जो सबसे पहले स्कूल पहुंचा, ठीक है ना। तो एरर जो है इसके कौन से पार्ट में, फर्स्ट पार्ट में। क्लियर हो गया क्यों था एरर, ठीक है। इसकी पीडीएफ जो टेलीग्राम चैनल पर जाइए वहाँ से ले लीजिए, ठीक है। और पेड पे जाना चाहो तो पेड पे जा सकते हो एज you wish, ठीक है। अब चलते हैं हम सीधे सीधे एडिटोरियल पर। ये देखिए ड्विंडलिंग, ड्विंडलिंग का मतलब होता है किसी चीज़ का कमज़ोर होना, ठीक है। अलाई का मतलब संबंध, कि संबंध क्या हो रहे हैं, कमज़ोर रहे हैं। Taiwan is facing pressure, Taiwan pressure face कर रहा है, ठीक है। ताइवान प्रेशर फेस कर रहा है एज जैसा कि क्योंकि चाइनाज रिलेशन, जो चाइना के रिश्ते हैं विद यूएस एंड अमेरिका के साथ डिटीरिएट, मतलब वो कैसे हो रहे हैं और भी ख़राब होते जा रहे हैं, इसलिए जो है चाइना कहीं ना कहीं ताइवान पर प्रेशर बना रहा है, ठीक है। तो आगे पढ़ते हैं क्यों बना रहा है, कैसे क्या है, क्यों चाहता है, वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करते जाएंगे एडिटोरियल में, ठीक है। क्लियर हो गया, हो गया। अब चलते हैं भाई, यहाँ से हमारा सेंटेंस स्टार्ट हुआ, एक क्लॉज तो ये हो गया, दूसरा है अब आपका क्लॉज ये देखिए, देखिए यहाँ से देखिए ये क्या कहना चाह रहा है, पूरा सेंटेंस यहाँ तक हो गया। बाय फॉर्मली मतलब एक औपचारिक रूप से, एस्टेब्लिशिंग मतलब स्थापित करती है, डिप्लोमेटिक जहाँ पर हम रणनीति के तहत कोई काम करें, ठीक है। रिलेशन विद चाइना, जो चाइना के साथ रिलेशन डिप्लोमेटिक तरीके से एस्टेब्लिश करते हुए, ऑन मार्च 26, 26 को 2023 की बात है। होंडुरास एक सेंट्रल अमेरिका का एक कंट्री है, ठीक है, हैज ज्वाइन द ग्रोइंग, जिसने ग्रोइंग लिस्ट में ऑफ कंट्रीज, मतलब कंट्री के ग्रोइंग लिस्ट में, दैट हैव रिसेंटली, जिसने स्विच किया, रिकग्नाइजेशन का मतलब पहचान, फ्रॉम ताइपी टू बीजिंग। इसने क्या किया, ये सेंट्रल अमेरिका का देश है, अब ये कहना चाह रहा है कि जो ताइवान है, ताइपी है, वैसे तो ये ताइवान का था, अब लेकिन जो इस, जो इसका अगर हम ज्योग्राफिकल एरिया देखें, कहने का मतलब ये है कि ये वाला जो एरिया है ताइवान का, वो एक आइलैंड फॉर्म में है, अब ये है चाइना, बड़ा देश है, ठीक है। तो ये बोला गया है, होंडुरास ने ये बोला कि ये, ये चाइना का एरिया है। अब इसे यहाँ पे समझने की कोशिश करना, मैंने यहाँ डायग्राम बनाया है, ये ताइपी है, ये है चाइना, ठीक है, और यहाँ लिख देता हूँ मैं होंडुरास, ठीक है। तो कहने का मतलब है जैसे कि अमेरिका, अगर मैं, अब मैं बात कर लूँ अमेरिका, वो अब ये क्या कहना चाह रहा है कि ताइपी यानी ताइवान का जो आइलैंड है या एरिया है वो किसका, चाइना का, चाइना के कंट्रोल में आता है, ऐसा अमेरिका ने बोला, ठीक है। अब बोला तो जाहिर सी है ताइवान जो है क्या फेस करेगा, प्रेशर फेस करेगा, क्योंकि चाइना जो है कहीं ना कहीं इस पर प्रेशर बना देगा कि ये मेरा है, ठीक है, इसीलिए। तो ये क्या कहना चाह रहा है आपसे समझने की कोशिश करना, मैं इसे दोबारा से पढ़ देता हूँ, ठीक है। बाई फॉर्मली यानी कि फॉर्मल तरीके से, स्टेबलाइजिंग डिप्लोमेटिक रिलेशन की स्टेबलाइज किया, अपने रिलेशन को स्थापित किया फॉर्मल तरीके से, ठीक है, विद चाइना के साथ मार्च 26 को 2023 में। Honduras has join the growing list, उसने ज्वाइन किया ग्रोइंग लिस्ट ऑफ कंट्रीज, ठीक है, जहां एक कंट्री को पहचान दी जा रही थी, that have recently switch the recognition from Taipei to Beijing. अब जो ताइपी है वो बीजिंग के कंट्रोल में आ रहा है, यानी चाइना के कंट्रोल में आ रहा है, ये पहचान हुई इसकी। तो कहीं ना कहीं ताइवान जो है इस बात से परेशान हो रहा है, ठीक है, क्योंकि जो ताइपी जो है वो ताइवान का ही क्या है, वो एरिया है। ये देखिए क्लियर हो गया। अच्छा, Taiwan now has only 12 countries. अब मैं इसे हाईलाइट करते रहता हूँ तब आपको अच्छे से समझ आएगा, ये लीजिए, ठीक है। अब यहाँ से देखिए ना next sentence, Taiwan now has only 12 country, उसके पास दोबारा कंट्री है, बिसाइड्स इसके अलावा वेटिकन विच जिसके साथ हैज ए डिप्लोमेटिक टाई, जिसके साथ कैसे है डिप्लोमेटिक टाई है, संबंध है, टाई मतलब संबंध, इंक्लूडिंग जिसमें शामिल है 4 स्मॉल पैसिफिक आइलैंड नेशन, ठीक है, जिसमें क्या है 4 स्मॉल पैसिफिक सागर के, ठीक है, आइलैंड नेशन है शामिल, ठीक है। अब जी देखिए इस वानित इस वातिनी साउदर्न अफ्रीका, ठीक है, ये सदर्न अफ्रीका हो गया। इस वातनी की अगर बात करूँ southern Africa, Paraguay and 6 Central America Caribbean, ये क्या है शामिल है उसमें, ठीक है, कैरिबियन नेशंस, ये तो कहीं ना कहीं इनके साथ भी ये 4 देश जो हैं शामिल हैं 12 देशों के अलावा ताइवान के साथ, जो कहीं ना कहीं इनके रिश्ते रहते हैं, संबंध रहते हैं। क्लियर हो गया। आगे देखें, थोड़ा सा टफ हो सकता है अगर आपको इंटरनेशनल नॉलेज ना हो तब, ठीक है। अब ये सेंटेंस हमारा, अब यहाँ से देखने ये क्या कहना चाह रहा है, चाइना फॉरेन मिनिस्टर, चाइनीज के जो foreign minister Qin Gang who sign, उन्होंने साइन किए, ठीक है, कम्युनिक मतलब एक सूचना दी, कम्युनिक का मतलब सूचना देना, with his Honduran counterpart, Honduran जो देश है उसके, ठीक है, काउंटर पार्ट है, यानी कि विपक्ष का है एक तरीके से, जैसे हमारा देश फिर इससे चाइना, तो चाइना काउंटर पार्ट हो जाएगा उसका, ठीक है। होंडुरास रैना, ठीक है, होंडुरास रहना सैड, उन्होंने कहा इट शोड दर्शाया है होंडुरास मेड, होंडुरास के द्वारा ये मतलब दर्शाई गई चीज़ है। A choice to stand on to right side of history, एक चॉइस है कि राइट साइड जो हिस्ट्री रही है पहले से ही कि ताइवान कहीं ना कहीं उसका ही एरिया रहा है चाइना का, तो उसके साइड में खड़ा है। इसी वजह से जो अभी ताइवान है उस पर कहीं ना कहीं प्रेशर बनता आ रहा है, दिखता आ रहा है, क्योंकि अगर चाइना चाहेगा तो उसे बहुत जल्दी कंट्रोल में ले लेगा, अपने हिसाब से फिर काम करेगा। अब देखिए ये क्या कहना चाह रहा है, ताइवान हैज एक्यूज, ताइवान ने आरोप लगाया होंडुरास के लिए ऑफ सीकिंग फाइनेंशियल असिस्टेंस, कि ये होंडुरास जो है इसलिए बोल रहा है ऐसी चीज़ें कि ताइवान किसका, चाइना का ही एरिया है, वो इसलिए बोल रहा है क्योंकि उसे असिस्टेंस मिल रहा है फाइनेंशियल पैसे से संबंधित। प्री कंडीशन उनकी पहले की शर्त हो सकती है टू कंटिन्यू रिलेशन, कि चाइना के साथ रिलेशन स्थापित करने के लिए पहले से ही कंडीशन हो सकती है कि आप ना ताइवान को अपनी तरफ लीजिए, हम मैं बोल दूंगा तो आप मेरे साथ ऐसा ऐसा करना, ठीक है ना। यानी कि ताइवान जो है कहीं ना कहीं इस बात से नाराज हो रहा है कि होंडुरास क्यों बीच में टांग लड़ा रहा है। हो सकता है होंडुरास को फाइनेंशियल असिस्टेंस मिल रहा हो, इसलिए बोल रहा है कि ताइवान जो है चाइना का एरिया है, ठीक है। सैड प्रेसिडेंट साई इंगवन, उन्होंने ऐसा बोला आफ्टर द स्विच, स्विच करने के बाद the Taiwan will not engage, कि ताइवान एंगेज नहीं करेगा, संबंध नहीं बनाएगा, ठीक है। इन आ मीनिंगलेस, जिसका कोई मतलब नहीं हो, contest of the dollar diplomacy with China, कि चाइना के साथ वो कोशिश करेगा कि मैं संबंध नहीं बनाऊं, यानी कि ताइवान बोल रहा है कि ताइवान चाइना के साथ संबंध बनाने के लिए तैयार नहीं है डिप, डॉलर डिप फॉर्म में, यानी कि जो बिजनेस चलेगा डॉलर फॉर्म में नहीं चलेगा, यानी कि संबंध कहीं ना कहीं कैसे हो जाएंगे, कड़वे हो जाएंगे, सिंपल सी बात। आगे देखिए, she also accused of China persistent, persistently, यानी कि लगातार, any of all means to support Taiwan international participation, intensify its military intimidation and disturb regional peace. अब ये क्या कहना है, she accused, she also accused China of persistently, यानी चाइना लगातार यूजिंग एनी मतलब कोई भी चीज़ यूज कर रहा है, and all means to suppress, कि दबाने का, ताइवान के इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन, ठीक है, होने के लिए वो क्या करता है, चाइना दबाता है कि ये इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन ना करे हर जगह। इंटेंसिफाई मतलब तेज करता है इट्स मिलिट्री इंटिमिडेशन, इंटिमिडेशन का मतलब होता है धमकाना, डराना, यानी कि चाइना जो है वहाँ पे मिलिट्री भेज देता है ताइवान के पास, ठीक है, और वो कहीं ना कहीं ऐसे ताइवान को डराने की कोशिश करता है। समझ में आ गया, यहाँ पे चाइना की मिलिट्री है। एंड डिस्टर्ब रीजनल पीस, और यहाँ की, यहाँ की रीजनल क्षेत्रीय शांति है वो डिस्टर्ब कर देता है चाइना ताइवान की क्षेत्रीय पीस को, ठीक है, क्लियर हो गया। यानी कि चाइना ने सब कुछ उल्टा सीधा कर दिया है ताइवान के साथ। अब वो नहीं चाहता चाइना कि ताइवान जो है इंटरनेशनल संबंध बनाए सबके साथ, ठीक है ना।
अब यहाँ से देखिए द स्विच बाय होंडुरास, होंडुरास के द्वारा बदली हुई नीति, ऐसे मान के चलिए, as well as Taiwan concern, Taiwan का जो कंसर्न है, ठीक है, अबाउट श्रिंकिंग, श्रिंकिंग का मतलब कम होना, इंटरनेशनल स्पेस कि उसका इंटरनेशनल स्पेस जो है कम हो रहा है, पॉइंट टू ग्रोइंग स्ट्रेस, उससे क्या हो रहा है, उसका परेशानी बढ़ रही है, स्ट्रेस बढ़ रहा है। ऑन द स्टेट करंट, जो अभी फिलहाल, फिलहाल की स्टेटस को है, जो स्थिति है अक्रॉस द ताइवान स्ट्रेट, कि ताइवान की जो स्ट्रेट है जहाँ पर हम लोग जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ यहाँ भी कंट्री है, ऐसे मा-, वो यहाँ भी पानी है, यहाँ भी पानी है, और ये ताइवान का कहीं ना कहीं रास्ता है जाने का, उसमें परेशानियाँ बढ़ रही हैं क्योंकि ये वहाँ पे चाइना का एरिया आता है, चाइना का कहीं ना कहीं कंट्रोल है क्योंकि वहाँ की मिलिट्री वहाँ पे है, ठीक है, इसीलिए वो परेशान होते जा रहा है क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे अगर मैटर होता तो ताइवान सॉल्व कर सकता था, ठीक है, वो है नहीं, इसलिए कहीं ना कहीं उसे परेशानी बढ़ती जा रही है। अब ये वाला सेंटेंस देखिए कि status quo has generally served both side, यानी कि स्टेटस जो है उसकी जो स्थिति थी, ठीक है, दोनों साइड से ही सर्व की जाती है, ठीक है, यानी कि हैंडल की जाती है। Preserving peace against odd to, tall odds, अगर मान लीजिए ये स्ट्रेट है हमारी, यहाँ से और यहाँ से कोई कंट्री रहा होगा, वहाँ से कोई परेशानी अगर आती है तो कहीं ना कहीं समस्या क्रिएट हो जाएगी, इसलिए ये वाला देश और ये वाला देश दोनों ही मिलकर के समस्या को, जो टॉल यानी बड़ी बड़ी समस्याएँ हैं, ठीक है, जो बड़ी बड़ी समस्याएँ हैं उनको दोनों देशों को सॉल्व करने चाहिए, तभी ये स्टेटस को यानी पूर्व की भांति जो नॉर्मल था पहले वैसा हो पाएगा। अगर एक कंट्री को सॉल्व करने की कोशिश करेगा तो शायद ना हो पाए, ठीक है, लेकिन पहल तो करनी चाहिए। अगर हम यहाँ से देखें ये वाला सेंटेंस, इन ताइवान अ थ्राइविंग का मतलब फलती फूलती डेमोक्रेसी जो है विद हाईली डेवलप्ड इकोनॉमी, और काफ़ी डेवलप इकोनॉमी है। The status quo remains the popular, जो इसका स्थिति है वो पॉपुलर है, चॉइस फॉर मोस्ट पीपल, कि वहाँ के लोग क्या सोचते हैं, लोगों के ऊपर डिपेंड है। According the numerous public opinion survey, ठीक है, जो कुछ होने वाला है वहाँ की पब्लिक क्या सोचती है, वो क्या चाहती है, उस हिसाब से वहाँ की सरकार करे और फिर आगे अपनी स्थिति को सुधार करे, ठीक है। A minority support Taiwan declaring independence और यूनिफिकेशन विद चाइना, कि वो क्या चाहते हैं वहाँ के लोग, कि minority support Taiwan declare independence, कि छोटे कम तो लोग हैं उन्होंने इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया, या फिर वो चाहते हैं यूनिफिकेशन विद चाइना, या फिर चाइना के साथ जाना चाहते हैं, उनके साथ मिलना चाहते हैं, ठीक है, यूनिफिकेशन का मतलब मिलना, संघ बनाना, ठीक है, या चाइना के साथ संघ बनाना चाहते हैं, वहाँ की पब्लिक के ऊपर डिपेंड है वो क्या चाहती है, ठीक है। However both Beijing and Taipei have been accusing the other of changing status quo, ये कहना चाह रहा है जबकि हालाँकि बोथ बीजिंग हो या ताइपी हो यानी ताइवान, हैव बीन एक्यूजिंग, वो द आरोप लगा रहे हैं the other of changing the status quo, कि हालाँकि जो भी परेशानियाँ हुई हैं, जो भी स्ट्रेस बन रहा है वो दूसरे देशों की वजह से बन रहा है, कि दूसरे देश आते हैं और कुछ ना कुछ आके बोल जाते हैं, फिर परेशानियाँ क्रिएट होती हैं, स्ट्रेस बन जाता है, ठीक है।
इसीलिए। आगे देखिए, in Taipei view Beijing has exerted growing diplomatic pressure to isolate Taiwan as well as step up military muscles flexing as seen exercise that surrounded the island last year following the visit of then US Speaker Nancy Pelosi. ठीक है, ये है सेंटेंस, थोड़ा सा बड़ा है, कोई बात नहीं, इसे हम ब्रेक करके समझेंगे। यहाँ से देखें, इन ताइपी व्यू, ठीक है, बीजिंग हैज एक्सर्टेड, बीजिंग ने कोशिश की यानी चाइना ने, ग्रोइंग क्या डिप्लोमेटिक प्रेशर, कि डिप्लोमेटिक प्रेशर बनाने की कोशिश की, टू आइसोलेट मतलब अलग करने की ताइवान, एज वेल एज साथ ही साथ स्टेप अप मतलब बढ़ाने की मिलिट्री मसल्स यानी कि मिलिट्री को वहाँ बढ़ाने की कोशिश की चाइना ने। एज सीन इन एक्सरसाइज, जैसे कि एक्सरसाइज में देखा गया, डेट सराउंडेड उसके चारों तरफ, द आइलैंड, आइलैंड के चारों तरफ, ठीक है, लास्ट ईयर पिछले साल, फॉलोइंग द विजिट, और जो विजिट रही थी किनकी, देन उस समय US house speaker Nancy Pelosi की, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं वहाँ पे प्रेशर ज़्यादा बन गया। अब यूएस अमेरिका कुछ और ही कह रहा है, ठीक है, और यूएस अमेरिका ने यही तो बोला था कि कहीं ना कहीं चाइना का वो है पार्ट है, हिस्सा है, ठीक है, इससे कहीं परेशानियां बढ़ चुकी हैं, पहले ऐसी स्थिति अब नहीं रही है वहाँ पे, ठीक है। अब ये सेंटेंस क्या कहता है, इसे देखिए आप। इन बीजिंग व्यू, अगर बीजिंग का व्यू देखें, ruling DPP in Taiwan, Taipei, Taipei में क्या है यानी ताइवान में, ठीक है, डीपीपी का शासन है वहाँ पे, with the support of Washington, कहाँ से, वॉशिंगटन के सपोर्ट से, बियर द रिस्पॉन्सिबिलिटी, जहाँ पे जिम्मेदारी सहन कर रहा है, फॉर द टेंशन, ठीक है, by pressure pursuing de facto the independence. अब अमेरिका ने बोल दिया ताइवान को पहले कि तुम स्वतंत्र हो, ठीक है, सपोर्ट कर रहा था इस, और फिर बाद को बोल रहा है कि ये बीजिंग का ही, अ, मतलब हिस्सा है आइलैंड, तो कहीं ना कहीं इससे क्या हो रहा है, टेंशन क्रिएट होती जा रही है और अमेरिका की वजह से ये टेंशन उनकी बढ़ती जा रही है। क्लियर हो गया यहाँ तक। अब ये वाला सेंटेंस देखिए, ये क्या कहना चाह रहा है, बीजिंग हैड वार्मर मतलब अच्छे रिलेशन है विद प्रीवियस के एम टी रिजीम, मतलब इनका जो शासन था के एम टी का ताइवान में, तब तो अच्छे रिलेशन थे। विद आ लैंडमार्क मीटिंग, बहुत अच्छी मीटिंग हुई थी बिटवीन लीडर जी जिनपिंग जो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका, वो sorry president of China, and Ma Ying Jeou जो ताइवान के प्रेसिडेंट थे पहले, उनके साथ रही होगी 2015 में, काफ़ी अच्छे रिलेशन थे, लेकिन अभी रिलेशन जो है कहीं ना कहीं खराब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्लियर है। आगे देखें यहाँ से, अब आप यहाँ से देखें जी गवर्नमेंट यानी कि जो जी जिनपिंग की गवर्नमेंट थी चाइना की, हैज वॉर्न, उन्होंने वार्न किया यूएस द यूएस के लिए that Taiwan remain a red line for China, China के लिए रेड लाइन बना हुआ है, खतरे की घड़ी कहीं ना कहीं। But worsening relation between two country, लेकिन दो कंट्रियों के साथ में अगर रिलेशन जो है खराब हो रहे हैं, ठीक है, Taiwan has yet again, Taiwan जो है हैज येट अगेन इमर्ज, और वो उभरा है, ताइवान जो उभरा है एज ए फ्रिक्शन पॉइंट, कहीं ना कहीं फ्रिक्शन बन गया है, वो घर्षण का कारण बन गया, as seen by the Pelosi Pelosi visit last year, क्योंकि अमेरिका की जो स्पीकर थी वो ताइवान गई, इसी वजह से कहीं ना कहीं रिलेशन जो कह रहा है चाइना कि वो ख़राब होते हुए दिखाई दे रहा है, इसलिए वार्न किया उसने यूएस को कि भाई ऐसा ना मत करो, कहीं ना कहीं वर्सनिंग हो जाती है कंडीशन दोनों देशों के बीच में। ठीक है, अब देखिए Beijing continue to refuse to rule out the use of force what the calls in reunification, should Washington और Taipei cross what it see as red line. Sentence ये छोटा सा है, ठीक है, समझने की कोशिश करना। बीजिंग कंटिन्यू लगातार, टू रिफ्यूज मना करता है, टू रूल आउट मतलब अलग करने के लिए, द यूज ऑफ फोर्स, ठीक है, फोर्स नहीं लगाना चाहता वो, व्हाट इट कॉल रीयूनिफिकेशन, क्या इसे रीयूनिफिकेशन बोलेंगे? शुड वॉशिंगटन और या वॉशिंगटन के लिए और Taipei cross what she it sees as a red line, हम इसे कैसे देखें, रेड लाइन के फॉर्म में देखें, ठीक है, रीयूनिफिकेशन के फॉर्म में देखें, कैसे देखें। हालांकि चाइना जो है फोर्स नहीं लगा रहा, लेकिन अब वो कह रहा है कुछ कि फोर्स नहीं लगा रहा तो मिलिट्री क्यों लगा रखी है उसने, कि सपोर्ट कर रहा है उसके लिए, ताइवान के लिए, सोचना चाहिए। The tussle between the world two biggest power has left 23 million people of a vibrant prosperous island caught in the middle. अब ये क्या कहना है, टसल मतलब लड़ाई जो है बिटवीन टू बिगेस्ट पावर, जो बड़ी बड़ी पावर है जैसे कि यूएस और China, has left 23 million people, ठीक है, दो सौ वो तेईस मिलियन पीपल की बात हो रही है, ठीक है, और 10 लाख से गुणा कर दो, दो करोड़ तीस लाख हो गया। पीपल ऑफ वाइब्रेंट, ठीक है, वाइब्रेंट मतलब उत्सुक, प्रॉस्परस मतलब जो समृद्ध हैं, island caught in the middle, वो कहाँ पकड़े गए मिडल में, मतलब कहीं ना कहीं बीच में फंस गए, वो इधर जाएं उधर जाएं, कुछ समझ नहीं आ रहा, क्योंकि ये झंझट हो गया है कहीं ना कहीं चाइना और ताइवान के बीच में, अगर अमेरिका नहीं आता तो। ठीक है, अमेरिका अपने हिसाब से एंगल सोचता है, पता नहीं क्या सोचता है, ठीक है, अमेरिका या तो इसके इंडिपेंडेंस करा दे, घोषित करवा दे ताइवान को कि हाँ ये इंडिपेंडेंस है, बिल्कुल प्योरली तरीके से, ऐसा नहीं है अपने कहने से काम नहीं चलेगा, ठीक है, फॉर्मली सारे देश दुनिया के जितने भी देश हैं वो कह दे हाँ ये इंडिपेंडेंस है, और चाइना को बिल्कुल अलग हटा दे तब तो ठीक है। अगर वो रीयूनिफिकेशन की बात होती है ना तो सही से कराए, ठीक है, सही से कराने का मतलब ये है कि ताइवान भी उसे सपोर्ट करे, हाँ हम चाइना के साथ जाना चाहते हैं, तब तो ठीक है, वरना ये लोग कहीं ना कहीं कहाँ मिडल में फंस गए हैं ताइवान के लोग। क्लियर है? तो ये आज के एडिटोरियल था, थोड़ा सा टफ था, समझने की कोशिश अगर आपने की होगी, थोड़े से रिलेशन बिठाने की कोशिश करोगे ना, या मैप दे सकते हो आप, मैप देखिए कि चाइना का ताइवान में कैसे कंट्रोल है, ठीक है, कितना एरिया वहाँ पे आता है, तब आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है। तो इसकी वीडियो, ठीक है, वो इसकी पीडीएफ चाहिए आपको तो टेलीग्राम चैनल से ले लेना जा करके। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.